Hello everyone, welcome to logicpathshala channel. हमारा आज का टॉपिक रहेगा ramsar sites in India. इन्हें हम देखेंगे मेमोरी ट्रिक्स के साथ ताकि आपको एग्जाम में इन्हें रिकॉल करना इजी रहे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे रामसर साइट्स जितनी भी हैं इंडिया के अंदर 2022 तक जितनी भी आई हैं रामसर साइट्स वे सब डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम इसके 20 एमसीक्यूज़ देखेंगे और उन एमसीक्यूज़ के थ्रू हमें पता चलेगा कि हमें कितनी रामसर साइट्स याद हैं। इस लेक्चर का PDF आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। So let's begin the session. तो ये देखिए, ये इंडिया का मैप है जिसके अंदर की सारी रामसर साइट्स इंडिकेट की गई हैं। तो पहले हम बात करते हैं रामसर कन्वेंशन ऑन वेटलैंड। तो बेसिकली जो ये कन्वेंशन है ये एक तरह की इंटरनेशनल ट्रीटी है जिसके अंदर वेटलैंड्स की कंजर्वेशन और उसके सस्टेनेबल यूज़ के बारे में बताया गया है। ये जो साइन हुई थी कब हुई थी? ट्वेंटी, अ, सेकेंड फरवरी 1971 को। और जो second Feb each year celebrate किया जाता है वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में। वर्ल्ड की फर्स्ट साइट जो कि आपकी रामसर साइट में इंक्लूड हुई थी वे थी कोबर्ग पेनिनसुला जो कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर है और ये कब डेजिग्नेट हुई थी? 1974 के अंदर। The countries with the most Ramsar sites are UK and Mexico. तो जो कंट्रीज जिनके अंदर आपको सबसे ज़्यादा रामसर साइट्स देखने को मिलेंगी वे है United Kingdom and Mexico. Bolivia has the largest area under Ramsar protection. तो अब हम बात करते हैं कुछ फैक्ट्स की जो कि इंडिया के हैं। तो पहला फैक्ट क्या है, how many Ramsar sites are in India? तो एट प्रेजेंट 49 रामसर साइट्स हैं इंडिया के अंदर। Which is the largest Ramsar site in India? तो वे है सुंदरबन जो कि कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल के अंदर। Which is the first Ramsar site in India? तो पहली रामसर साइट कौन सी थी इंडिया की? तो वे थी चिलिका लेक जो कि उड़ीसा में है और क्योलादेव नेशनल पार्क जो कि कहाँ पे है? राजस्थान के अंदर। Next question is which Indian state has the most number of Ramsar sites? तो इंडिया की कौन सी स्टेट है जहाँ पे आपको maximum number of Ramsar sites देखने को मिलती हैं? तो वे है उत्तर प्रदेश और कितनी है वहाँ पे? 10। Which is the smallest wetland in India? तो सबसे छोटी वेटलैंड आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो वे है रेणुका वेटलैंड। कितना एरिया कवर करती है? 20 हेक्टेयर और ये कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश के अंदर। अब हम डिस्कस करते हैं वन बाय वन सारी रामसर साइट्स। सबसे पहले हम बात करते हैं चिलिका लेक की। ये देखने को मिलेगी आपको उड़ीसा में। इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे आप याद करेंगे चिलिका से रखेंगे आप, देखिए चिल। तो जब चिल होती है मतलब ठंड होती है बहुत ज़्यादा, तो उस टाइम पे क्या होता है, हमें रास्ता क्लियर नहीं दिखता, तो उस टाइम पे हमें दिशा बिल्कुल क्लियर नहीं दिखती। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट करेंगे, उड़ीसा से लेंगे दिशा।
Next is Keoladeo Ghana national park. तो ये कहाँ पे है? तो ये है राजस्थान में। इसे हम कैसे याद करेंगे? यहाँ से लेंगे आप राजा और यहाँ से लेंगे लड़। तो जो राजा लोग हैं ये क्या करते हैं? लड़ाई करते थे, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। हरिके लेक, तो ये देखने को मिलेगी पंजाब में। तो इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? देखिए अभी जो लास्ट ईयर जो फार्मर्स के प्रोटेस्ट चले थे उसके अंदर क्या था कि सबसे ज़्यादा जो पार्टिसिपेट किया था वे किया था पंजाब के फार्मर्स ने। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं कि वहाँ पे बहुत हरी हरी चीज़ें देखने को मिलती हैं, ठीक है, पंजाब के अंदर। नेक्स्ट is Sambhar lake. तो इसे हम कैसे याद करेंगे? तो ये है आपके राजस्थान में। तो देखिए जो राजा लोग होते हैं ये कभी हार नहीं मानते, तो यहाँ से लेंगे राजा और सांभर से लेंगे हार यहाँ से, ठीक है। नेक्स्ट इज वुलर लेक। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? तो ये है जम्मू एंड कश्मीर में। इसे आप याद करेंगे वूल, तो यहाँ से बन रहा है ना वूलर से वूल। तो जब भी ठंड होती है तो जम्मू कश्मीर में बहुत ठंड देखने को मिलती है, तो हम वूल का प्रयोग करते हैं। Next one is Loktak lake. तो लोकतक लेक है मणिपुर में। इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? देखिए जो लोग होते हैं या लोग होते हैं उनको क्या चाहिए? मनी। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट करते हैं, हर किसी लोग को क्या चाहिए? Money. Next one is Ropar lake. तो ये है पंजाब में। तो इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? देखिए जो पंजाब के लोग होते हैं वह बहुत खुश मिजाज होते हैं, तो वो रोते नहीं हैं, ठीक है, तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं। Next one is Kanjli lake. तो इसे ये है आपकी पंजाब में। तो इसे हम कैसे याद करेंगे कांजली लेक को? तो देखिए जो पंजाब के लोग होते हैं बिल्कुल भी जलन नहीं रखते, किसी से भी जेलस नहीं करते, तो यहाँ पे ना जली, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। कोलेरू लेक, तो ये है आंध्र प्रदेश में। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? तो ये देखिए कोल है ना यहाँ पे, तो कोल से बन रहा है कूल। तो आप देखें कि हमें जो हर एक इंसान को अपने अंदर से कूल होना चाहिए, ठीक है, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। दीपोर बील, तो ये देखने को मिलेगी आपको असम के अंदर। इसे हम कैसे याद करेंगे? देखिए यहाँ पे है, यहाँ से लेंगे आप डीप। तो हमें क्या करना चाहिए, अगर हम किसी काम को करते हैं डीपली तो हमें आस होती है कि हम उसे ठीक ढंग से कंप्लीट कर लेंगे। Next one is Pong dam lake. तो ये देखने को मिलेगी आपको हिमाचल प्रदेश में। तो देखिए पोंग से आपका बनता है सॉन्ग, और हिमाचल प्रदेश तो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है और यहाँ पे बहुत से सॉन्ग्स की शूटिंग होती है पोंग के पास, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। सोमोरोरी लेक, तो, तो सोमोरोरी लेक जो है ये है आपकी लद्दाख में। इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? इसे आप याद कर सकते हैं जब भी हम किसी से लड़ते हैं तो यहाँ से लेंगे लड़, लद्दाख में लड़, और यहाँ से लेंगे सो। तो जब भी हम लड़ते हैं तो हम मोस्टली क्या करते हैं, सो जाते हैं।
तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is Ashtamudi wetland. तो ये देखने को मिलेगी आपको केरला के अंदर। तो इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? केरला से आप बनाएंगे करेला। जब करेला खाने का मन ना हो तो हम क्या कहते हैं कि हमारा खाने खाने का मूड नहीं है, तो यहाँ से लेंगे आप मूड। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें बताया गया है सस्थम कोटा लेक। तो ये है आपकी कहाँ पे? केरला के अंदर। फिर से आप लेंगे करेला, और जब घर में करेला बना हो और जब आपको उसे ज़बरदस्ती खाना पड़े तो आप क्या करते हैं, अपनी सांस को क्या करते हैं, बंद करके उसे खा लेते हैं। तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं। नेक्स्ट is Bhitarkanika mangroves. तो ये कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो ये है आपकी उड़ीसा में। तो आप इसे कैसे याद कर सकते हैं? तो आप याद कर सकते हैं कनिका नाम की एक लड़की है, वह क्या कहती है, वह दिशा दिखाती है भीतर आने की। तो यहाँ से लेंगे दिशा और यहाँ से लेंगे कनिका और ये देखिए भीतर। Next one is Point Calimere wildlife and bird sanctuary. तो ये है आपका तमिलनाडु में। तो देखिए जब हम किसी को मिलते हैं तो हम एक पॉइंट रखते हैं ना, तो यहाँ से लेंगे पॉइंट और यहाँ पे लेंगे हम मिल, ठीक है। Next one is Vembanad Kol wetland. तो वेम्बनाड कोल वेटलैंड कहाँ पे है? तो वे है केरला के अंदर। तो केरला में आपको पता है सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट है। तो आप कैसे याद करेंगे कि केरला में लिटरेसी रेट सबसे ज़्यादा है तो वहाँ पे जो लोग हैं वह बिल्कुल भी वहम नहीं करते। तो यहाँ से लेंगे आप वहम से लेंगे वहम, ठीक है। Next one is Bhoj wetland. तो ये है मध्य प्रदेश में। इसे हम कैसे याद करेंगे? जब हम मध्यम की उम्र में आते हैं तो हम अपने भोजन का ध्यान रखते हैं कि हमें कौन सी चीज़ें खानी चाहिए। Next one is East Kolkata wetland. ये है आपका वेस्ट बंगाल में। इसे हम कैसे याद करेंगे? तो जो कोलकाता है ये वेस्ट बंगाल की क्या है, कैपिटल है, तो इसे आप ऐसे याद। नेक्स्ट इज रेणुका वेटलैंड. तो ये है हिमाचल प्रदेश में। इसे हम कैसे याद करेंगे? तो देखिए हिमाचल से लेंगे हिम, और जब हिम के ऊपर बारिश गिरती है तो वह क्या लगती है, बहुत सुंदर लगती है। तो रेणुका से लेंगे आप रेन, ठीक है। हिम के ऊपर क्या गिर रही है आपकी rain. Next one is Surinsar Mansar lake. तो ये कहाँ पे है? तो ये देखने को मिलेगा आपको जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। तो जम्मू एंड कश्मीर इतना ब्यूटीफुल है कि हमें क्या है, अपने जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर मान है। तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं। नेक्स्ट इज़ होकेरा वेटलैंड, जो कि कहाँ पे है? तो ये देखने को मिलेगा आपको जम्मू कश्मीर में। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? केरा से लेंगे आप कोरा, और सर्दियों में बहुत सा कोरा देखने को मिलता है आपको जम्मू और Kashmir. Next one is Chandratal wetland. तो ये है आपकी हिमाचल प्रदेश में। इसे हम कैसे याद करेंगे? हिमाचल से लेंगे हिम, और हिम से अगर चांद देखोगे तो वह बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। तो यहाँ से लेंगे चांद और यहाँ से लेंगे हिम।
Next is upper Ganga river, ये देखने को मिलेगी यूपी में। इसे हम कैसे याद करेंगे? तो अपर में दिख रहा है आपको यूपी, तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं। रुद्र सागर लेक ये है त्रिपुरा में, इसे हम कैसे याद करेंगे? तो देखिए जो रुद्र है ये किनका नाम है? शिवजी भगवान जी का, और उनकी कितने नयन हैं? त्रि बोलते हैं ना, उनके तीन नयन हैं, तो ये है त्रि, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next is Nal Sarovar bird sanctuary, तो ये है गुजरात में। इसे हम कैसे याद करेंगे? सरोवर के अंदर चाहे दिन हो चाहे रात आपको पानी देखने को मिलता है, तो यहाँ से लेंगे रात और यहाँ से लेंगे सरोवर। नेक्स्ट इज सुंदरबन वेटलैंड, तो ये कहाँ पे है? तो ये है वेस्ट बंगाल में। इसे हम कैसे याद करते हैं? तो देखिए हमें क्या करना है, हम इसको ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं कि सुंदर बनने के लिए हमें अपनी best best to best performance देनी पड़ती है। अब सुंदर कैसे बन सकते हैं? तो वे आप अपने कामों से सुंदर बन सकते हैं, तो उसके लिए आपको बेस्ट काम करने पड़ते हैं। Next one is Nawabganj bird sanctuary, तो ये है आपकी यूपी में। तो यहाँ से आप लेंगे नवाब, तो जो नवाब है ये कहाँ देखने को मिलते थे आपको? लखनऊ में। आपने हिस्ट्री में पढ़ा है ना, मॉडर्न हिस्ट्री में, तो लखनऊ के अंदर देखने को मिलते थे। और लखनऊ किसकी कैपिटल है? यूपी की, तो ये आपका रहेगा यूपी में। नेक्स्ट इज सरसाई नवार झील, तो सरसाई नवार नवर झील कहाँ पे है? तो ये है आपकी उत्तर प्रदेश में। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? तो इसे आप याद करेंगे, यहाँ से आप लेंगे सर, और यूपी की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है तो यूपी के अंदर आपको सबसे ज़्यादा सर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट इज नंदूर मधमेश्वर, तो ये कहाँ पे है? तो ये है महाराष्ट्र में, और ये आपकी फर्स्ट रामसर साइट रही है कहाँ से? महाराष्ट्र से, तो ये भी आप इसे याद रखना। और सेकंड कौन सी है? तो वे है लोनार लेक, ठीक है। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? तो इसे आप याद रखेंगे, तो इसे आप याद कर सकते हैं कि हमारे राष्ट्र में बहुत सारी वॉर देखने को मिली थी, उसी के बाद हमारा राष्ट्र आज़ाद हुआ था। Next is Beas conservation reserve, ये है आपका पंजाब में। इसे हम कैसे याद करेंगे? तो बेसिकली जो पंजाब है ये, इसका मीनिंग क्या है? पंज मतलब फाइव एंड आब मतलब रिवर्स। तो जो पंजाब है ये पांच नदियों से मिलकर बना है। तो इसे हम याद कैसे करेंगे कि पंजाब में जाकर इतना पानी है कि हमारी ब्यास प्यास बुझ जाती है, ठीक है। आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। केशोपुर मियानी कम्युनिटी रिजर्व, तो ये है पंजाब के अंदर। तो इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? तो देखिए पंजाब के लोगों के केश जो है वो बहुत सुंदर होते हैं, आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं।
Next one is Sandi bird sanctuary, तो ये है देखने को मिलेगी आपको उत्तर प्रदेश के अंदर। Next one is Nangal wildlife sanctuary, ये है पंजाब के अंदर। इसे हम कैसे याद करेंगे? तो नंगल से लेंगे आप गल, गल मतलब बात करना, तो पंजाब के लोग बहुत बात करते हैं, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next is Samaspur bird sanctuary, तो ये कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो ये है उत्तर प्रदेश के अंदर। तो देखिए जहाँ पे भी आपको ये सैम देखने को मिले ना स्टार्टिंग में, तो जो ये आपकी आएंगी ना, तो ये आपकी रहेंगी यूपी के अंदर, ठीक है। Next is Parvati Agra bird Arga bird sanctuary, तो ये है आपकी कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? अर्गा से अगर हम आर और जी को इंटरचेंज करें तो ये बनता है आगरा, और वो कहाँ पे है? यूपी में। तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं। Next one is Saman bird sanctuary, तो देखिए फिर से सम आया है, तो ये है आपकी यूपी के अंदर। नेक्स्ट वन इज़, या फिर आप इसे ऐसे भी याद कर सकते हैं कि आपको यूपी के अंदर बहुत से मैन देखने को मिलते हैं क्योंकि वहाँ की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो आप इसे कैसे भी याद कर सकते हैं। Next one is Kabartal wetland, तो ये कहाँ पे है? तो ये है आपकी बिहार के अंदर। तो इसे हम कैसे याद कर सकते हैं? तो देखिए जब आप यहाँ से लेंगे आप हार और यहाँ से लेंगे बार, तो जब भी आपकी बार बार हार होती है तो आप उनसे चीज़ें सीखते हैं अपनी हार से और फिर जीत प्राप्त करते हैं। Next is Asan conservation reserve, ये देखने को मिलेगा उत्तराखंड में। इसे हम कैसे याद करेंगे? तो देखिए उत्तराखंड के अंदर आपको माउंटेन्स देखने को मिलती हैं, तो जब भी हम माउंटेन से नीचे उतरते हैं तो वो क्या होता है? आसान होता है। चढ़ना डिफ़िकल्ट होता है माउंटेन, लेकिन उतरना इजी होता है। तो यहाँ से लेंगे उतरा, उतरा मतलब उतरना, और वो होता है आसान, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is Lonar lake, तो ये है आपकी महाराष्ट्र में। इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे आप याद करेंगे कि हमारे राष्ट्र के अंदर बहुत से लोगों ने क्या लिया है, लोन लिया हुआ है, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is Tso Kar wetland complex, तो ये देखने को मिलेगा लद्दाख में। तो इसकी भी वही ट्रिक रहेगी, जब हम लड़ते हैं तो क्या करते हैं, सो जाते हैं, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट वन इज़ सूर सरोवर, तो ये देखने को मिलेगा आपको कहाँ पे, उत्तर प्रदेश के अंदर। Next one is Wadhwana wetland, तो ये कहाँ पे है, ये है गुजरात के अंदर। इसे हम कैसे याद करेंगे? तो देखिए जो वन है वह रात को बहुत ज़्यादा क्या लगते हैं, बहुत घने होते हैं ना, तो वन से आप याद रखेंगे, यहाँ से लेंगे वन और यहाँ से लेंगे रात। Next is Thol lake wildlife sanctuary, तो ये है गुजरात में, तो थोल से आप लेंगे ढोल। तो क्या होता है, जब भी हम किस बहुत ज़्यादा खुश होते हैं तो क्या होता है, अगर ढोल बज, हम चाहते हैं कि दिन रात क्या हो, ढोल बजे, तो इसलिए हम इसे कैसे एसोसिएट करेंगे, थोल से लेंगे ढोल और यहाँ से लेंगे रात, ठीक है।
Next is Sultanpur national park. तो ये है आपका हरियाणा में। तो इसे हम याद करेंगे कैसे कि जो सुल्तान लोग होते हैं वह कभी भी हार नहीं मानते। Next one is Bhindawas wildlife sanctuary. तो भिंडावास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिलेगी हरियाणा। तो आप इसे कैसे याद करेंगे? तो भिंडवास से लेंगे आप, भिंड है ना यहाँ पे, तो भिंड से लेंगे आप भिंडी। भिंडी किसे बोलते हैं? लेडी फिंगर को। तो वो क्या होती है? हरी होती है ना, तो यहाँ से हार से लेंगे आप हरी, तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। Next one is Haiderpur wetland. तो ये देखने को मिलेगी आपको कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के अंदर।
Next one is Khijadiya wildlife sanctuary. तो ये देखने को मिलेगी आपको कहाँ पे? गुजरात के अंदर। इसे हम कैसे याद करेंगे? तो देखिए यहाँ से लेंगे आप झाड़ियाँ, तो झाड़ियों के अंदर रात को नहीं जाना चाहिए क्योंकि वहाँ के, वहाँ पे कोई भी जानवर पाया जा सकता है। Next one is Bakhira wildlife sanctuary. तो ये देखने को मिलेगी आपको उत्तर प्रदेश के अंदर। अब हम देखते हैं कुछ क्वेश्चंस। तो पहला है आपका Keoladeo Ghana national park is in which state. तो ये कहाँ पे है? तो ये है आपका राजस्थान के अंदर। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन बी। इसे हमने कैसे याद किया था? यहाँ से लड़ और यहाँ से क्या था? राजा। Next one is Sambhar lake is in which state. तो ये कहाँ पे है? तो ये है आपकी राजस्थान में। इसे हमने कैसे याद किया था कि जो राजा है वह हार नहीं मानते। Next one is Ashtamudi wetland is in which state. तो याद आया कुछ मूड से, क्या खाने का मूड ना हो आपका? करेला। तो ये है केरला। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A. Next is Nangal wildlife sanctuary. तो नंगल से हमने की थी बात गल की, गल मतलब बात करना, तो कौन करते हैं? Punjab. Next one is T. Lonar lake is in which state. तो ये कहाँ पे है? तो ये देखने को मिलेगा महाराष्ट्र में, और हमारे राष्ट्र के लोगों के लोगों ने लोन लिया हुआ है, तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं। Next is Harike wetland is in which state. तो हमने कैसे किया था? हरी से याद आया हरियाली, और क्या था? फार्मर्स का प्रोटेस्ट पंजाब में। तो नेक्स्ट है आपका, ये है आपका option A. Next is Sultanpur national park. तो सुल्तान क्या करते हैं? हार नहीं मानते, तो इसका आंसर रहेगा option C. Next one is Thol lake wildlife sanctuary. Thol से हमने बनाया था ढोल, और जब खुशी हो तो क्या होता है? दिन रात ढोल बजते हैं, तो ये है Gujarat. Next one is Chilika lake is in which state. तो चिलिका से हमने किया था चिल, और जब ठंड होती है तो रास्ता क्लियर नहीं दिखता, तो दिशा क्लियर नहीं दिखती। नेक्स्ट is Deepor Beel. तो दीपोर से हमने किया था डीपली, अगर हम किसी काम को सोच के करते हैं तो उससे हमें आस होती है कि वह सक्सेसफुल रहेगा, तो इसका आंसर रहेगा option A. Question number 11 is world wetland day is celebrated every year on which date in February. तो ये देखने को मिलता है आपको सेकेंड फेब को। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि 2022 का थीम क्या है।
Next question is in which state in India you will find the Chandratal wetland. तो ये कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो ये है हिमाचल प्रदेश में। हिम से हमने किसको देखा था? चांद को। तो आपने इसको ऐसे याद किया था। Next one is Sokar wetland is in which state. तो ये कहाँ पे है? तो जब हम सो, सोते कब है? जब हम लड़ते हैं। तो इसका आंसर रहेगा option C. Next one is which of the following lake of Rajasthan has been included in the list of Ramsar wetland sites. तो कौन सी है लेक? तो वे है आपकी सांबर लेक। तो इसका आंसर रहेगा option D. Next one is Sundarban is declared as world heritage site for. तो जो सुंदरबन है ये कहाँ पे है? आपका वेस्ट बंगाल में। इसे डिक्लेयर किया गया है वर्ल्ड हेरिटेज साइट। तो क्यों किया गया है? क्योंकि आपको यहाँ पे मैंग्रोव फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी। तो यहाँ पे हमारा ये आज का सेशन ख़त्म होता है। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this session.